दोस्तों, हमारी सीरीज चल रही है Hugh Allen की बुक the Lonely Tiger. उसमें अगली स्टोरी है tiger's Trap. दोस्तों, एलन बताते हैं कि दिसंबर का महीना था और जो साली चौका की टाइग्रेस थी उसने अपना इलाका छोड़ दिया था। उसके बारे में शुरू में तो कोई खबर नहीं मिली, बाद में मालूम चला कि वो पश्चिम दिशा की तरफ बढ़ रही है। अब तक वो साली चौका वाली टाइग्रेस मैन ईटर बन चुकी थी और आज से नहीं, एक साल से। और ये भी पक्का पता नहीं था कि कितने आदमियों को वो अपना निवाला बना चुकी है। ये था कि वो आदमी बहुत सारे थे, थोड़े बहुत नहीं थे, और बहुत ही चालाक थी। कभी भी अपने मारे गए शिकार पर वापस नहीं लौटती थी। जितना खाना था एक बार में खा लिया, अगली बार नया शिकार। अगर उसको जो उसकी बीट थी, जो अपनी टेरिटरी को tiger एक बीट बोलते हैं, जिसमें कि अपना पूरा एक रूटीन अपना वॉक करता है tiger. जैसा कि पिछली स्टोरी थी उसमें लोनली tiger, उसमें था कि 10 दिन के अंदर वो बीट को कवर कर लेता था और उस स्पॉट पर दोबारा आता था। हर tiger या टाइग्रेस की एक बीट होती है, एक टेरिटरी होती है जिसको कि वो वॉक करके एक तरह गश्त लगाता है। उसकी गश्त के रास्ते में अगर किसी तरह की कोई रुकावट या कोई मचान या कुछ उसको समझ में आ जाता था, वो रास्ता चेंज करके अलग चली जाती थी। और जो इंसान उसको रोकने की कोशिश करता था उसकी भगवान ही मदद करते थे। अब वो पश्चिम दिशा की तरफ बढ़ रही थी और पश्चिम दिशा की तरफ था इनका आशियाना, यानी कि Hugh Allen की स्टेट, यानी कि नरभक्षी आदमखोर शेरनी आ रही थी Hugh Allen की तरफ। अब उसको एक मेट की भी तलाश थी और वो ज़्यादा खतरनाक हो गई थी और उसको सिर्फ भूख के लिए नहीं, उसको आदमी मारने थे। इनके बॉर्डर, इनकी स्टेट के बॉर्डर तक आते आते उसने तीन आदमी और मार दिए। अब जो tiger आया वो ईस्ट दिशा की तरफ से आया। बहुत ही सुंदर tiger था, देखने लायक था, बस एक कमी थी, थोड़ा सा लंगड़ाता था और वो लंगड़ाना भी इंसान का ही दिया हुआ था, इसीलिए वो इंसान से नफरत करता था। उसके कंधे पे एक गोली की चोट थी जिसकी वजह से वो लंगड़ाता था। इंसान और इंसान की जात से नफरत करता था, लेकिन अभी तक उसने इंसान को भोजन नहीं समझा था। वो भी बड़ा ही गुस्सैल स्वभाव का था, जैसे कि ये शेरनी थी। लेकिन ये tiger अभी मारता था पालतू पशु और बड़े ही चौड़े अंदाज में, यानी कि वो डायलॉग बोलता था, एक बात बता दूं आपसे, नहीं डरता किसी के बाप से। गांव में जाके झुंड के बीच से जानवर उठा लाता था, लेकिन हाँ, अभी तक ये आदमी नहीं मारता था जैसा कि वो टाइग्रेस मारती थी। अब tiger पहले आ गया, टाइग्रेस भी इस तरफ बढ़ रही थी। tiger पहले आया और आते ही उसने एक गाय मारी। वो गाय थी पूरन की, और पूरन का खेत इनकी स्टेट से लगता हुआ था।
जिस टाइम पे उसने गाय मारी tiger ने, तब तक वो टाइग्रेस जो कि मैन ईटर थी, यहाँ हम दो की बात कर रहे हैं दोस्तों, आप कंफ्यूज मत होना। एक टाइग्रेस है जिसके बारे में शुरू में बोला जो कि वेस्ट की तरफ चल पड़ी थी, और एक tiger है, इस टाइग्रेस को मेट की तलाश थी। दोनों कॉल कर रहे थे, दोनों का रास्ता क्रॉस होने वाला था। तो एक tiger था जो कि लंगड़ाता था, लेकिन वो मैन ईटर नहीं था, टाइग्रेस मैन ईटर थी। ये गाय मारी tiger ने और उस टाइम पे वो टाइग्रेस 30 मील की दूरी पर थी। दोस्तों यहाँ मैं थोड़ा समझाने लगा तो एक बात मैं बता दूं आपको, कई बार मुझे कमेंट आते हैं लोगों के कि मुझे इस स्टोरी का सेकंड पार्ट नहीं मिल रहा है, इसका फर्स्ट पार्ट नहीं मिल रहा है। हालांकि अब तो मेरी कोशिश होती है कि एक ही बार में ख़त्म करूं, लंबे बन जाते हैं लेकिन मेहनत भी लगती है, लेकिन मैं पिछले कई दिनों से दो पार्ट में स्टोरी नहीं बना रहा हूँ। मेरे हर स्टोरी की एक प्लेलिस्ट बनी हुई है मेरे चैनल पे, तो आपको कहीं भी ढूंढने की जरूरत नहीं है कि फर्स्ट पार्ट के बाद सेकंड पार्ट नहीं मिल रहा। केवल आप प्लेलिस्ट पे जाओ, हर जैसे ये बुक चल रही है the lonely tiger Hugh Allen, उसकी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है। इसके पहले भी जितनी स्टोरी मैंने की है सबकी आप क्लिक करोगे एक के बाद एक पूरे एपिसोड चलते जाएंगे जिस हिसाब से आपके पास टाइम होगा। और जब ये tiger ने गाय मारी तब तक में वो टाइग्रेस ने दूसरा इंसान मारा था। जैसे मैंने अभी पहले बताया कि यहां आते आते वो तीन मार चुकी थी, तो अभी एक आदमी मारना बाकी था। जब गाय मारी tiger क्योंकि पहले आ गया था, उसने दूसरा आदमी मारा था। अभी वो टाइग्रेस काफी दूर थी और ये पक्का नहीं था कि इधर आ भी रही है, इतना तो था कि तीस मील नहीं आ जाएगी एक रात में। तो पूरन अपनी मजल लोड जो भरमार बंदूक है वो लेके और उसके कई बारूद, कई सारे शॉट के हिसाब से बारूद लेके बैठा कि वो tiger आएगा, उसने उसकी गाय मारी है, आज उससे दो दो हाथ कर लिए जाए। अब नौ बजे ही वो tiger आ गया क्योंकि वो बोल्ड tiger था। पूरन मचान के ऊपर बैठा था। जैसे ही पूरन ने मचान के ऊपर से टॉर्च मारी तो tiger बहुत जोर से गरजा, बहुत जोर से दहाड़ मारी और ये एकदम से घबरा गया और इसकी टॉर्च डर के मारे छूट गई। अब इसने अंधेरे में तुक्के पे निशाने मारे, लेकिन उसको कहाँ लगने थे। जैसे मैंने पहले बताया कि वो चौड़े में काम करता था, आदमी इसे डरता नहीं था। और जैसे मैंने पहले बताया, एक बात बता दूं आपसे, नहीं डरता किसी के बाप से। तो आप देख ही सकते हो एक दहाड़ से शिकारी की टॉर्च गिर गई। अब पूरन किस्मत वाला था कि आज बच गया, क्योंकि इस tiger को यह पता था कि जब पेड़ के ऊपर से लाइट जलती है तो उसके पीछे एक इंसान होता है, क्योंकि वो भुक्तभोगी था। उसकी जो चाल में लंगड़ाहट थी इंसान की ही दी हुई थी और इन्हीं परिस्थितियों में दी थी। आज दूसरी बार लाइट के पीछे से गोली चली थी। वो मचान के ऊपर कूदा था, लेकिन क्योंकि बारूद की जो गंध थी और इतने इसने फायर मार दिए थे तुक्के में, उससे उसको अजीब सा लगा और वो वापस लौट गया। ये सारा घटनाक्रम पूरन ने अगले दिन एलन को बताया और यह भी बताया कि वो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि उसने जितनी गोलियां मारी एक भी tiger को नहीं लगी। लेकिन एलन ने सोचा कि एक बार ढूंढ के देख लिया जाए, कहीं कोई ब्लड के निशान है क्या, क्या पता गोली लग गई हो।
ये पूरे दिन ढूंढते रहे, शाम के छह बजे इस कंक्लूजन पर पहुंचे कि उस tiger को कोई गोली नहीं लगी। अब वो टाइग्रेस जो कि नरभक्षी थी, आदमखोर थी, वो आई, दो दिन बाद आई इनकी उम्मीद से, और इसके बीच में उसने एक आदमी और मार दिया, यानी दो के बाद एक, यानी तीसरा आदमी। अब वो करीब चार बजे दोपहर को पहुंची। एलन को पक्का पता नहीं था कि वो टाइग्रेस आ गई है, तो इनको लगा कि ये आदमी पूरन वाले tiger ने मारा है। इनको लगा कि लगता है कि पूरन की गोली उस tiger को लग गई थी। अब वो घायल हो गया तो उसने बदले में आदमी मार दिया। लेकिन जब उस जगह पे सर्च किया गया तो वहां जो पगमार्क मिले थे वो केवल टाइग्रेस के थे। और उसके बाद जब वो आदमी को उठा के एक रवीन में ले गई थी, पहाड़ी नाले के अंदर ले गई थी, तो वहां रेत पर घसीटने के निशान भी थे। इसका मतलब इस आदमी को टाइग्रेस नहीं मारा था। अब क्योंकि सूरज डूब रहा था, विंटर लाइन थी, पंद्रह मिनट की लाइट बची थी, तो ऐसे में समझदारी नहीं थी कि आप आदमखोर शेरनी के पास, जिसके पास एक आदमी मरा हुआ हो, उसके पास जाओ ताकि वो दूसरा शिकार भी कर ले। अब केवल एक ही तरीका था कि घर वापस आओ और अगले दिन का प्लान तैयार करो। अब उस दिन tiger और टाइग्रेस, शेर और शेरनी मिल गए। ये सुनते रहे, पहले टाइग्रेस एक नाले की तरफ से जहां वो उस आदमी को ले गई थी वहां से कॉल कर रही थी, और tiger यानी कि शेर पेड़ के पीछे से जवाब दे रहा था। और जितनी बार वो टाइग्रेस कॉल करती थी उतनी बार और ज्यादा उत्सुकता के साथ tiger का जवाब आता था। अब इनके मन में सवाल था कि अगला शिकार कौन होगा, एक आदमी या एक जानवर। अब इनको लग रहा था कि हो सकता है कि tiger के साथ मिलने के बाद टाइग्रेस उसी तरीके से बिहेव करे जैसा tiger करता है, और उसको दिखाने की कोशिश करे कि मेरा कोई भूतकाल नहीं है, यानी मेरा कोई पास्ट नहीं है, मैं भी उसी तरह का खाना खाती हूँ जैसा तुम खाते हो। अब जब ये दोनों मिले तो tiger ने इस टाइग्रेस को पूरी तरह से अपने प्रोटेक्शन में ले लिया, और अब उसकी बारी थी कि वो इसको इम्प्रेस करे, उसको वो चीज ला के दे जो ये खाना चाहती है, यानी शिकार करने का काम tiger ने अपने जिम्मे ले लिया। तो अब एलन का मानना था कि अभी फिलहाल आदमी सुरक्षित है, क्योंकि tiger जब मार के लाएगा तो पालतू पशु मार के लाएगा, और जब तक टाइग्रेस इस tiger के साथ है वो वही खाएगी जो उसको ला के दिया जाएगा। अब जब इनको उम्मीद थी कि tiger मारेगा तो वो मारता था पालतू जानवर। इन्होंने आठ भैंसें खरीदी, अलग अलग जगह पे बांध दी कि वो tiger आएगा, इनको मारेगा और इनको मौका मिलेगा। अब एलन का मानना था कि जो भी है वो जंगल के देवता के हाथों में है।
अब जब ये भैंसे बंधवा रहे थे, उसी प्रोसेस में करीब शाम के छह बज रहे थे, तीन आदमी आए हाँफते हुए, बोले कि उनकी गाय को नाले के पास में tiger ने मार दिया है। और जब उसने गाय को मारा है तो tiger उस गाय को खींच के नहीं ले जा पाया है, क्योंकि उनके जो झुंड था उसमें जो भैंसे थी उन्होंने tiger पे अटैक कर दिया और tiger भाग गया है। यहाँ दोस्तों और फिर रिमाइंड करा दूं कि भैंसों के अंदर अटैक करने की बहुत ज़्यादा टेंडेंसी होती है। एक तरह से भैंसे जंगली भैंसे का ही डोमेस्टिकेटेड रूप है। तो एक बार गाय घेर के नहीं अटैक करती हैं tiger पे, लेकिन कभी भी अगर tiger झुंड पे अटैक करेगा तो जितनी भैंसें होती है उसको खदेड़ देती हैं। डरती हैं लेकिन डर के थोड़ा आगे बढ़ेंगी फिर पीछे हटेंगी तो tiger डर के भाग जाता है। अब जब ये स्पॉट पे पहुंचे तो देखा गाय अभी तक मरी नहीं थी, वो अपनी अंतिम लड़ाई लड़ रही थी। अब इस गाय की गर्दन नहीं तोड़ी थी tiger ने, उसके पहले ही भैंसों ने भगा दिया था। उसने केवल पंजा मार के एक तरफ पूरा चीर दिया था। अब ये जो tiger का नेचर होता है कि वो बहुत ही सफाई के साथ मर्डर करता है, ये इसने अजीबोगरीब तरीके से मारा था और ये इसका इनके पास कोई जवाब नहीं था कि इस तरह से tiger ने क्यों मारा है। अब एक ही रीजन समझ में आ रहा था कि क्योंकि वो मेटिंग पीरियड में था तो वो अलग-अलग तरीके से अपनी कैपेबिलिटीज दिखा रहा था टाइगरेस को इम्प्रेस करने के लिए। लेकिन एलन का मानना था कि इस तरह से अनाड़ीपन से अटैक करना टाइगरेस को इम्प्रेस नहीं करेगा। एलन बोलते हैं मैं भी इम्प्रेस नहीं हुआ इस तरीके से कि एक डोमेस्टिक cattle killer जो कि यूज टू था गाय मारने का, उसने इतने अनाड़ीपन से क्यों मारा। अब जब ये रीजन सोच रहे थे कि गर्दन नहीं तोड़ी, साइड से चीर दिया। यहां मैं दोस्तों बता दूं कि भालू इसी तरीके से करता है हमेशा अटैक। भालू को मारने के तरीके नहीं आते तो वो गर्दन नहीं मार के कहीं से भी किसी भी जानवर को खाना शुरू कर देता है, जानवर जिंदा रहता है। मैंने ऐसे केसेस सुने हैं, देखे तो नहीं है। हमारे जंगली रिजॉर्ट से 20-25 किलोमीटर दूर एक भालू 2015 में वारदात कर रहा था। घरों की पत्थर की जो उत्तराखंड में छतें होती हैं जिसमें पत्थर की स्लेट्स लगी होती हैं, तो गौशाला की स्लेट्स को हटा के घुसता था। कभी बैल का कुबड़ खा लेता था, कभी गाय का थन खा लेता था, जानवर जिंदा रहता था। जब बहुत सारा खून बह जाता था तो जानवर मरता था। Tiger तो सीधे गर्दन को दो दांतों के बीच में लाता है, ऐसे हड्डी तोड़ देता है, वही जानवर की डेथ। लेपर्ड मारता है तो पीछे से लपक के ऐसे या तो गर्दन को यहां से पकड़ लेता है या मुंह को ऐसे पकड़ लेता है कि सांस जानी बंद हो जाए। इस tiger ने अजीबोगरीब काम किया था, बगल से एक साइड पूरी चीर के रख दी थी। अब इनके मन में थॉट आया कि ये tiger गोलमाल करने वाला tiger हो गया है, अब ये इंसान के लिए ज्यादा खतरा बन गया है, क्योंकि कभी ये जानवर मारेगा, कभी वह इंसान मारेगा। अब वो दुखी गाय अभी भी जिंदा थी, और लगता है थोड़ी देर तक उसको और ये झेलना था और वो ज़िंदा रहने वाली थी। और अगर ये उसको गोली मार के उसको दुखों से निजात दिलाना चाहते तो उसका मालिक इनको अलाउ नहीं करता। तो अब उसको ये दुख झेलना था। तो समझ गए काफ़ी घंटों तक वो तड़पती रहेगी और इनको ऐसे ही बैठ के उसको देखना होगा, क्योंकि tiger के आने का इंतज़ार करना होगा। लेकिन वो इमीडिएटली बैठना नहीं चाहते थे। अब क्योंकि शाम हो चली थी और इस वक्त कोई मचान वगैरह की प्रिपरेशन करना पॉसिबल नहीं था और इनको लग रहा था कि बंधी हुई गाय को मारना tiger इस वक्त पसंद नहीं करेगा। और इनको लग रहा था कि tiger को अंधेरे में शूट करना चाहे ये जो गाय है या उन्होंने जो भैंसें बांधी हुई हैं, इतना आसान नहीं होगा अभी शूट करना। अब इनको पता था कि जो tigress है वो अपने शिकार पर कभी वापस नहीं आती है। तो अगर ये काम tigress का है तो वापस नहीं आने वाली। अगर ये काम tiger का है तो पूरन के ऊपर जैसे उसने अचानक से अटैक किया था और वो गिरते गिरते बचा था, मेरे साथ भी हो सकता है क्योंकि प्रॉपर मचान है नहीं तो ये खतरा नहीं लेना चाहते थे। अब ये अगर काम tiger का था तो पक्का रात को वापस आएगा और शिकार को खींच के दूर ले जाएगा। अगले दिन सुबह जगह देख लेंगे और फिर वहाँ पर इंतज़ाम कर लेंगे कि किस तरह से बैठना है, किस तरह से उसको मारना है। अगले दिन सुबह ये आए और झाड़ी के पीछे से उस जगह को देखने लगे। गाय वहाँ पर नहीं थी, घसीटने के निशान थे। अब थोड़ी देर ये शांति के साथ जंगल की आवाज़ सुनते रहे कि कोई कॉल आ रही है, किस तरफ़ से कोई मूवमेंट है, कहीं से कोई मूवमेंट दिखाई या सुनाई नहीं दी। अब इन्होंने रेत पे निशान सर्च करने शुरू किए। अब रेत पे जो इन्होंने देखा वो बहुत ही डराने और चौंकाने वाला था और इनके दिमाग में पहले से जब ये गोलमाल करने वाले tiger का शक अगर इनके दिमाग में ना होता तो इनका दिमाग उस तरफ़ ना जाता। अब ये बड़ी ही खतरनाक सिचुएशन होने वाली थी जो इन्होंने रेत पर देखा। अब इन्होंने बार बार उस कहानी को चेक किया और इन्होंने रीअश्योर किया अपने आप को कि जो ये सोच रहे हैं, क्या वही सच है। अब वो जो इनको सबूत मिले थे वो ये थे कि उस पवित्र गाय को मारने की जंगली कोशिश दोबारा उस tiger ने की थी और वो फिर असफल हो गया था। यानी वो गर्दन दबा के नहीं मार रहा था, पंजे मार के उसको मार रहा था, उसकी स्किन के टुकड़े, उसके मांस के टुकड़े और पिछले पैर यहाँ से वहाँ जो डांस कर रहे थे tiger के, वो सारा रेत में निशान था। मतलब वो स्ट्रगल कर रहा था इस गाय को मारने के लिए, जबकि वो आसानी से मार सकता था इसकी गर्दन को तोड़ के, जो कि tiger का स्टाइल होता है, सिग्नेचर स्टाइल। कोई भी वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट जब शिकार को देखता है और ये जानना चाहता है कि इसको लेपर्ड ने मारा है कि tiger ने मारा, एक ही पहचान होती है। अगर उसकी गर्दन की हड्डी टूटी है, इसका मतलब tiger ने मारा है, क्योंकि उसका मुँह बड़ा होता है, स्ट्रांग होता है, जैसे वो दबा के प्रेशर बनाता है अपने आप टूट जाता है। लेपर्ड का मुँह इतना बड़ा नहीं होता कि वो किसी जानवर के ऊपर सेट कर सके और प्रेशर भी इतना नहीं होता कि हड्डी तोड़ सके। तो वो गला, तो वो थ्रोट को दबा के, विंड पाइप को दबा के मारता है। Tiger विंड पाइप नहीं दबाता, गर्दन ही तोड़ देता है। अब वो उसको इस तरह से पंजे मार करके मार सकता था, लेकिन उतनी देर में ही tigress आ गई। उसने चिर परिचित स्टाइल में अपने दांत गड़ा दिए और उसकी गर्दन की हड्डी तोड़ दी। फिर tiger से बोला होगा, लो जी, ऐसे मारते हैं। ये हंड्रेड परसेंट श्योर था कि उस गाय को फाइनली टाइग्रेस ने मारा। उसके पग मार्क एकदम साफ़ साफ़ नज़र आ रहे थे और वहाँ बहुत सारा खून था। ये इस बात का सबूत था कि वो गाय अभी तक ज़िंदा थी। तो उसके जो घाव थे, जो tiger ने इधर उधर से उसको नोच खसोट के मारने की कोशिश की थी, वहाँ से खून गिर रहा था। अब जो राउंड पग मार्क थे मेल tiger के, वो भी क्लियरली विजिबल थे कि जब टाइग्रेस ने अपना काम किया तो वो दूर से खड़ा होकर देख रहा था। अब जब गाय को टाइग्रेस ने मार दिया तो tiger वहाँ नहीं गया खींचने, टाइग्रेस ही खींच के लाई। अब इनके मन में सवाल आ रहे थे कि उस tiger ने क्यों नहीं अपने दांतों का इस्तेमाल किया? वो दांतों से हड्डी तोड़ सकता था। अगर दांत में कोई प्रॉब्लम थी तो उसका एक पंजा गाय का सिर तरबूज की तरह से उड़ा देता। उसने अपना पंजा क्यों नहीं मारा? क्यों उसने अलाउ किया कि टाइग्रेस मारे और वो चुपचाप खड़ा देखता रहे? अब ये समझ गए इनके पास जवाब था और जवाब था पूरन और उसकी भरमार बंदूक। यानी कि जब अंधाधुंध फायरिंग करी थी पूरन ने तो उसके जबड़े में गोली लग गई थी और उसके कंधे में पहले से गोली थी जो वो लंगड़ा के चलता था। अब वो चोट या तो बढ़ गई है या एक दूसरी गोली भी लग गई है तो ना तो वो अपने पंजों का इस्तेमाल ढंग से कर पा रहा है, ना ही अपने दांतों का। और अब जो इनके इन्होंने ये स्टोरी सोची थी, समझी थी, अगर वो सच थी तो ये स्टोरी डायनामाइट थी, क्योंकि अब वो tiger बहुत खतरनाक हो गया था, क्योंकि वो अपनी गर्लफ्रेंड को दिखा नहीं पा रहा था अपनी पावर कि देखो मैं कितने आसानी से शिकार करता हूँ या करता था पहले, अब नहीं कर पा रहा था। और जनरली मेटिंग टाइम पे tiger ज़िम्मेदारी लेता है खाने की, तो ये खाना नहीं ला पा रहा था और उल्टा टाइग्रेस ने ही इसको मारा था जब उसने देख लिया था कि tiger नहीं मार पा रहा है। तो अब उसको दर्द भी है, उसके अंदर गुस्सा भी है, भड़ास भी है, जो किसी के ऊपर निकालेगा। और अब उसके पास उसकी गुरु थी टाइग्रेस, जो उसको सिखाती कि देखो कितना आसान है शिकार मारना, यानी कि आदमी मारना। अब ये रेत की तरफ़ वापस गए और देखा कि वो टाइग्रेस वो पहाड़ी नाले के मुँह की तरफ़ उस गाय को खींच के लेके गई है। अब थोड़ी देर के बाद उसने इसको पूरा मुँह से उठा लिया था, पूरी बॉडी ऊपर कर ली और चलती गई आगे, पीछे पीछे tiger. अब ये फॉलो करते गए और आगे पचास गज की दूरी पर वो सबसे जो ऊंचाई वाली जगह थी उस पहाड़ी नाले की, उस तरफ़ को लेके गई थी। अब खींचने के निशान के पीछे पीछे जाना सजेस्टेड नहीं था, क्योंकि जहाँ ये खड़े थे ऊंचाई से इनको देखा जा सकता था और ये खतरे में थे।
घना जंगल था, सारी चीजें थी और दूसरी बात ये दोनों ही पगलेट पेयर थे। अगर ये नजर आ जाते एलन तो दोनों मिलके पता नहीं क्या करते। अब क्योंकि tiger और tigress ऊंचाई पर थे तो जब तक उनकी एग्जैक्ट पोजीशन मालूम ना चल जाए इनको सक्सेस मिलने की कोई संभावना नहीं थी, उल्टा ये शिकार बन जाते। तो जब तक इनको ना मालूम चल जाए कि उनमें से एक शिकार को गार्ड कर रहा है और दूसरा शिकार की तलाश। अब ये वापस नाले में चले गए और एक लंबा सा राउंड लेके ऊपर जाने की कोशिश करने लगे कि जिससे ये उन tiger को नजर ना आए और tiger से ऊपर पहुंच जाए। अब इनकी जो मदद कर रही थी वो इस जगह से इनका वाकिफ होना, इनको चप्पा चप्पा पता था। जनरली पहाड़ी नाले 45 डिग्री के एंगल पे ऊपर उठे होते हैं और जिस जगह ये उम्मीद कर रहे थे कि tiger और tigress होंगे वो जगह ऊंचाई पर ही होनी चाहिए थी। इनको पता था कि इस पहाड़ी की ऊंचाई ऐसे एक मैदान सा लेके है और वहां पे बैठना मतलब सिंहासन पर बैठना, वहां से पूरा व्यू नजर आता था। और इसका जो बेस था वहां पे बहुत सारी चट्टानें थी, बड़े बड़े बोल्डर्स थे। अब ये अपने जो उस लंबे रास्ते से ऊपर जाने लगे, इनको पूरी उम्मीद थी कि इनको पता है कि दोनों tigers कहाँ पे हैं। इनको उम्मीद थी कि वो जो सिंहासन सा बना है ऊपर पहाड़ का, उसके नीचे जो चट्टाने हैं वहां पे एक सरफेस है, बैठने की जगह है। अब उस जगह पे इन्होंने बहुत बार tiger और लेपर्ड को अपना शिकार ले जाते हुए देखा था। कुछ जगह से आसमान खुला था लेकिन बहुत सारे पेड़ भी थे। अब जब ये लंबा रास्ता लेके ऊपर पहुंच गए और उन्होंने अपनी दूरबीन निकाली और देखने की कोशिश की तो वो जगह वहां पे जो उस जगह की ओपनिंग थी वो ओवल शेप में थी, वहां से भी कुछ नहीं दिख रहा था। पेड़ों का टॉप दिख रहा था तो उनके नीचे नजर नहीं आ रहा था। अब इन्होंने दूरबीन साइड में रख दी और ऐसा ही खोजने की कोशिश की तो इनको एक पेड़ के ऊपर से बगल से थोड़ी सी कुछ मूवमेंट दिखाई दी। अब पेड़ के ऊपर इनको काली बिंदी से दिखाई दी और उसके बगल में कई सारी काली बिंदियां दिखी। ये थे कौए और वो इंतजार कर रहे थे पूरे धैर्य के साथ कि कब उनको भोजन करने का मौका मिलेगा। अब इन्होंने कानों पे जोर लगाया और सुनने की कोशिश की आवाज, तो वहां बहुत सारी मोरनियां और जंगली मुर्गे थे जो कि अलार्म कॉल देते tiger की प्रेजेंस का। पेड़ के ऊपर लंगूर भी थे, वो भी tiger को देख के अलार्म कॉल करते, लेकिन ना तो मोरनियां, ना तो जंगली मुर्गे और ना ही बंदर, कोई भी अलार्म कॉल नहीं कर रहा था। अब इन्होंने अंदाजा लगा लिया कि इनको पता है कि वो शिकार कहाँ पर है और वो कॉल इसलिए नहीं हो रही है कि शिकार के पास में ही tiger और tigress बैठे हैं, तो उनके डर से लंगूर और बाकी जानवर कॉल भी नहीं कर रहे हैं। अब इन्होंने दूरबीन भी एक चट्टान पर रख दी और अपने पॉकेट में जो भी चीजें आवाज कर सकती थी सब निकाल निकाल कर साइड में रख दी। अब इनको एक आर्क बनाते हुए करीब 500 गज की दूरी तय करनी थी। अब इस वक्त सुबह के 9 बज रहे थे और इनको पता था कि दोनों tiger अच्छा खासा खाना खाकर सो रहे होंगे।
अब करीब दो घंटे लगे इनको बड़े ही आराम आराम से उस तरफ जाने में। जरा सा भी इन्होंने कोई आवाज नहीं करी, कोई भी गलती या लापरवाही नहीं करी, क्योंकि इनको पता था कि दोनों टाइगर्स शिकार के पास में ही हैं। अभी प्रॉब्लम यह थी कि जरा सी आहट होती और अगर दोनों भाग जाते, दोनों अलग अलग डायरेक्शन में भागते और बहुत ही मुश्किल हो जाता उनको ट्रेस करना। अब ये थोड़ा आगे बढ़े तो कटीली झाड़ियों के बीच से इनको tiger का ग्लिम्स मिल गया। tiger एक पेड़ के नीचे सो रहा था, बीच बीच में अपनी पूंछ हिला रहा था ताकि मक्खियां भाग जाए। बाकी एरिया एक चट्टान के पीछे आ रहा था और इनको नजर नहीं आ रहा था। अब जहां पे खड़े थे वहां से आगे जाना समझदारी का काम नहीं था। ये धीरे धीरे पीछे हटे और एक लंबा राउंड लेके दूसरी तरफ से आने की कोशिश करने लगे। टाइग्रेस भी वहीं पर थी। वो एक थोड़े से घास का एरिया था, उसमें आराम से लेटी थी और उसका जो पेट का सफेद हिस्सा था वो घास में अलग ही नजर आ रहा था। यहां से निशाना लेके टाइग्रेस को मार सकते थे, लेकिन उसके बाद इतना टाइम नहीं था कि दोबारा बंदूक को लोड करे और tiger को शूट कर पाए, जो कि भाग जाता। अब इनके मन में थॉट आया कि चौंक के भागना शायद ही ये tiger करेगा। जैसे ही वो देखेगा कि टाइगर्स मर गई और इसके मन में मेटिंग की धुन सवार है, ये पक्का अटैक करेगा। और जब वो इनके ऊपर अटैक करेगा तो सत्तर गज की दूरी है, इसके बीच में ही उसको रोकना होगा। तभी एक ड्रोंगो बर्ड ने आवाज करी और टाइगर्स को बता दिया कि एलन कहां पर हैं। जब ये अपनी बंदूक की बैरल को ऐसे घुमा रहे थे, उससे डर गई ड्रोंगो और वो उड़ी और जो फट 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 की उसके जो पंखों की आवाज थी, दोनों tiger उड़ गए और मुड़ के देखा सामने एलन दिख रहे थे। अब ये जो आवाज थी उसने जितने भी जिंदा लोग थे वहां पे सबको अलर्ट कर दिया था। अब दोनों tiger एक सेकंड के अंदर उठ के खड़े हो गए और वो घूर के देख रहे थे उस तरफ जिस तरफ इनकी पोजीशन थी। हालांकि चट्टान के ऊपर से सिर्फ इनका हेड दिख रहा था, ये नजर नहीं आ रहे थे। और ऐसा लगा कि उन्होंने निशाना साध लिया है, वो समझ गए हैं कि उनका शिकार कहाँ है। एक tiger लेफ्ट को भागा, एक राइट को भागा। अब इनको अंदाजा लगा कि अब किसी भी वक्त एक tiger इधर से आएगा, एक टाइग्रेस यहां से आएगी। अब ये जल्दी से उछले और इन्होंने भागना शुरू किया। भागते भागते अपना हैट उछाल के उसी जगह फेंक दिया ताकि जब वो tiger वहां पहुंचे तो थोड़ा टाइम लगाएंगे उसको सूंघने में, क्योंकि उनको नफरत थी इंसान की गंध से। अब ये बहुत तेजी के साथ वो ऊपर जो सिंहासन वाली चोटी थी उस तरफ भाग रहे थे। इतना तेजी से कभी नहीं भागे थे और उसी तरीके से भाग रहे थे जिस तरह से एक शिकार बनने वाला जानवर ऊंचाई की तरफ भागता है। अब ये करना इनकी मजबूरी थी क्योंकि इनको नहीं पता था कि वो दोनों tiger क्या करने वाले हैं। अब ये भी पूरी पूरी संभावना थी कि वो इससे कि वो एलन से डर के भाग रहे हो, और ये भी चांस था कि उनको नहीं मालूम चला हो कि ये आदमी है तो उनको लगा हो कि उनके शिकार के पीछे कोई आ रहा है। अब ये उस सिंहासन, जो पहाड़ी सिंहासन था, ऊंचाई वाली जगह वहाँ पहुँच गए। पसीने की नदियाँ बह रही थी और इनके फेफड़े फटने वाले थे। अब ये ऊंचाई पर पहुँच गए, इन्होंने सांस ली ढंग से, क्योंकि अब इनके पास एडवांटेज था। अब tiger कहीं से भी आता, उसको ट्रैक यूज़ करना पड़ता और ऊपर से ये उसको देख लेते। अब जब ये ट्रैक की तरफ़ देखने जा रहे थे, तभी एक आवाज़ आई, वो थी बंदर की, यानी ये कॉल थी कि tiger आ रहा है। तभी एक जंगली मुर्गी की भी आवाज़ आई। अब ये एक जगह पे पहुँच गए जहाँ पे चट्टान थी और जहाँ से आराम से नीचे देख सकते थे। अपनी बंदूक, अपनी राइफल का मुँह उस तरफ़ इन्होंने कर दिया था। तभी एक मोर ने अलार्म कॉल करी और उसके बाद डर के वो मोर उड़ गया और एक पेड़ के ऊपर बैठ गया। अब इनको tigress नज़र आई जो कि तेज़ी के साथ उस रास्ते पे चल रही थी। अब tigress इनको देख लिया था। जब ये मोर को उड़ना देख रहे थे तो tigress और इनकी आँखें मिल गई थी और जब तक उसको निशाने पे ले पाते वो झाड़ी के पीछे छुप गई थी। फिर इनको हल्की से नज़र आई, लेकिन इनको छोड़ना पड़ा क्योंकि बीच में बहुत सारे पेड़ों के तने थे। तभी इस पहाड़ी के पीछे की तरफ़ से tigress की आवाज़ आई, लेकिन ये नॉर्मल कॉल नहीं थी tiger की, एक अजीब सी खांसने टाइप की आवाज़ थी। तब तक इनको समझ में नहीं आया कि क्या रीजन है, लेकिन अब इनको समझ में आता है कि वो tiger को बता रही थी कि वो कहाँ पे है। और ये बात इनको आज तक समझ में नहीं आई कि दोनों tigers के माइंड में क्या था, क्या वो भाग रहे थे कि क्या इनके वो खून के प्यासे थे। लेकिन जिस तरह से उन्होंने अटैक बनाया था एक जोड़े में, इनके लिए बहुत ही डराने वाला था, क्योंकि उन्होंने पहले कभी नहीं देखा था कि दो tiger एक साथ अटैक कर रहे हैं और प्रॉपर कोऑर्डिनेशन के साथ। और ऐसा लग रहा था उन्होंने एक ट्रैप बनाया हो एलन को पकड़ने के लिए। अब जब दूसरी बार tigress की आवाज आई तो ये चौंक गए, क्योंकि वो नीचे नहीं थी, इनसे भी ऊपर पहुँच गई थी और करीब करीब इनके सिर के ऊपर थी। अब वो ऊपर कैसे पहुँची इनको समझ में नहीं आया। अब जब ये ट्रैक की तरफ से देख रहे थे तो इनको ऊपर वो नजर आ गई थी। अब वो अपनी झलक दिखा के फिर गायब हो गई। इनको सरप्राइज कर देने के लिए उसका काम पूरा हो गया था। तभी बबलर बर्ड की जो कॉल हुई उससे उन्होंने राइट हैंड साइड की तरफ देखा, वहाँ से झुकता झुकता tiger आ रहा था, जिसकी एक झलक इनको दिखी। करीब दस गज की दूरी से दोनों की आँखें मिली, एलन और tiger की, और उसने अपनी जोरदार आवाज करी जैसे वो करता है, गोल आवाज, आऊं करके जो आवाज होती है वो आवाज निकाली। इन्होंने सीधे गोली मारी, उसकी छाती भी खुली थी, उसका सिर भी खुला हुआ था। जैसे उसको गोली लगी वो हवा में उछला। अब उसने छलांग मारी, वो एक तरह से उड़ती हुई चिड़िया की तरह थी, और जब वो गिरा तो उसकी जो गुर्राहट थी वो दम घुटने जैसी गुर्राहट थी। अब वो उस ट्रैक के एज पे गिरा एक भारी भरकम चीज की तरह से, और फिर लुढ़कता हुआ नीचे चला गया। और इस बंदूक की आवाज़ के बाद इन्होंने अपने आँखों के कॉर्नर से देखा, टाइग्रेस वहीं थी जहाँ इन्होंने उसको पिछली बार देखा था। अब उसका केवल चेहरा दिख रहा था और धीरे धीरे पीछे हट रही थी। तो एक तो छोटा सा निशाना वो भी दूर जा रहा है। हड़बड़ी में इन्होंने गोली मारी और जिस जगह पर उसका फेस था वहाँ से पत्थर और मिट्टी उड़ी। अब वहाँ पे सिर्फ़ चट्टाने थी और सूरज चमकता हुआ नज़र आ रहा था। अब इन्होंने अपनी पीठ एक चट्टान पर टिका ली और इंतज़ार करते रहे। चारों तरफ़ सन्नाटा ही सन्नाटा था। अब एक झलक इनको टाइग्रेस की दिखी, वो उस पहाड़ से उतरकर पेड़ों के पीछे भागती नज़र आई। अब वो वापस नहीं आने वाली थी, क्योंकि वो Man Eater थी और वो खतरा अच्छे तरीके से भांप चुकी थी। अब वो टाइग्रेस भागी, लेकिन वो फिर भी मरने ही जा रही थी, क्योंकि अपने पुराने बीट पर भागी थी और वहाँ किसी को नहीं पता था कि वो वहाँ है। और उसने एक शिकारी को अपना निशाना बनाया मरने के पहले, जिसने कि उसे गोली मारी थी। अब इन्होंने जो tiger मारा था, उसको देखने गए। वो बड़ा ही इंप्रेसिव tiger था। कंधे और उसके पंजे इतने चौड़े थे कि शायद ही इन्होंने किसी tiger के देखे हों। और शुरू में तो इनको देख के लगा कि एकदम वो हट्टा कट्टा मज़बूत tiger है, शायद इन्होंने गलत tiger मार दिया है। लेकिन ध्यान से देखने में मालूम चला कि उसके अंदर पूरन की भरमार बंदूक के नौ छर्रे लगे हुए थे और एक तो बिल्कुल जबड़े में, एक नाक के पास। और एक जो कंधे की हड्डी में पुराना बंदूक की गोली फंसी हुई थी, वो बारह बोर की लीथल, यानी एक जो बड़ा छर्रा होता है, वो था। और वो इस तरीके से फंसा था कि अब उसके लिए जानवर मारना इम्पॉसिबल हो गया था। यानी वो मारता तो आदमी ही मारता। और उसके पास जो सपोर्ट के लिए टाइग्रेस थी, वो और ही खतरनाक बात हो गई थी। अब ये उसके बाद जब वहाँ से गए तो इन्होंने ये देखने की कोशिश की कि नीचे से tiger ऊपर कैसे आए थे। इसके पहले तक एलन का ये मानना था कि जो प्योर चट्टानी इलाके होते हैं, वहाँ से tiger नहीं चढ़ सकता है। लेकिन उनको चट्टान से चढ़ने की ज़रूरत नहीं थी। एक क्लेफ्ट थी जहाँ से लैंटाना वगैरह लगी थी, वहाँ से निकलने का रास्ता था। इस इलाके से परिचित होने के बावजूद एलन ने कभी उस बात को नोटिस नहीं किया था कि यहाँ से रास्ता है, लेकिन tiger जो कि बाहर से आए थे, इस इलाके से परिचित नहीं थे, उन्होंने एक सेकंड के अंदर उस रास्ते को खोज लिया। ऐसा लग रहा था कि इस रास्ते को दोनों में से एक ने या दोनों ने पहले इस्तेमाल किया है, और अगर इन्होंने नहीं किया था इस्तेमाल, किसी मांसाहारी जानवर ने किया था, क्योंकि वहाँ पे उनको हड्डियाँ पड़ी हुई मिली। अब वहाँ इनको स्मेल भी आ रही थी और इनको समझ में आया कि कोई भी चीज़ जब पहाड़ के ऊपर ये मारते होंगे, ये या कोई दूसरा जानवर, तो खींच के यहीं लाते होंगे। तो दोस्तों, इस तरह से हमारी कहानी खत्म हुई, tiger's Trap. हमारी अगली कहानी होगी मंकीज फॉली। तो दोस्तों, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द best, Vande Mataram.